आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
In this question given, if the bob of a simplependulum is made to oscillate in some fluid of density greater than the density of the air, density of the bob is greater than the density of the liquid, then time period of the pendulumincreased or decreased. हमें क्या बताना था, अगर कोई हमारा simplependulum है किसी फ्लूइड में जाता है, ठीक, और फ्लूइड की जो डेंसिटी है वो हमारा क्या है, लेस देन है fluid densityof the bob, उस समय जो हमारे पास, अ, पेंडुलम होगा उसका टाइम पीरियड हमें बताना है, ठीक। तो यहाँ से अगर डायग्राम बनाए तो कुछ इस तरह से बनेगा। तो यहाँ से हमने क्या देखा कि क्वेश्चन में क्या गिवन है हमारे पास, तो यहाँ से हमने अपना डायग्राम बना लिया। इस डायग्राम में हम क्या देख पा रहे हैं कि हमारे पास दो यहाँ पे डायग्राम हमने बनाए हैं। पहला क्या है, हमारे पास कोई एक simplependulum है जो अभी कहाँ पे रखा गया है, एयर में। तो यहाँ पे simplependulum हमारा एयर में रखा गया था जिसकी लेंथ एल थी। लेंथ क्या होता है, हम देख पा रहे हैं कि एक हमारे पास जो ये स्ट्रिंग रहती है, ठीक, इसको हम कह सकते हैं कि हमारे पास एक यहाँ पे हमारे पास रहती है, उसका एक एंड हमारा हिंज्ड होता है, उसके दूसरे एंड पे हमारा एक बॉब लगा होता है, तो क्या बन जाता है हमारा simplependulum. तो इस हिंज पॉइंट से जो बॉब का सेंटर होगा उसके बीच की डिस्टेंस हमारी क्या होती है, इस पेंडुलम की लेंथ होती है। क्लियर हो गया। पेंडुलम की लेंथ क्या होती है, इस हिंज पॉइंट से जो बॉब है उसके सेंटर ऑफ मास के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो लेंथ हो जाएगा। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि इनिशियली एयर में था, अब इसको हम ले गए किसी लिक्विड में और ये फ्लूइड में, सॉरी यहाँ पे लिखा है फ्लूइड मतलब लिक्विड, अब ये गया फ्लूइड में हमारा इस तरह से ऑसिलेट कर रहा होगा। अगर एयर में ऑसिलेट करेगा तो इसका पाथ क्या होगा, इस तरह से ऑसिलेट कर रहा होगा। अब इसको पूरे सिस्टम को आप फ्लूइड में लेके चले गए तो लेंथ अभी भी सेम रही होगी। अभी हमारा जो पेंडुलम था इस फ्लूइड में ऑसिलेट कर रहा था, तो हमें बताना था कि इसका टाइम पीरियड इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, ठीक। और क्वेश्चन में कह रहा है कि जो फ्लूइड की डेंसिटी है लिक्विड की वो ग्रेटर देन है डेंसिटी ऑफ एयर के, ठीक। अच्छा, और यहाँ पे क्या लिखा है, density of the bob is greater than the density of the fluid. जब ये बॉब हमारा फ्लूइड में आ गया तो उसमें हमने कहा जो सिग्मा है डेंसिटी ऑफ द लिक्विड, जो ये फ्लूइड थी उसकी डेंसिटी कितना है सिग्मा, और रो क्या है डेंसिटी ऑफ द बॉब, जो बॉब का डेंसिटी था वो क्या है रो है। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि जो बॉब की डेंसिटी है rho is greater than sigma, ऐसा क्वेश्चन में लिखा है, ठीक। अब यहाँ से समझेंगे, अगर हम मान लेते कि जब ये पेंडुलम पहले एयर में था तो इसका जो ऑसिलेट कर रहा होगा उसका जो टाइम पीरियड होगा वो क्या होगा, टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है पेंडुलम के ऑसिलेशन का, T equals to two pi under root L upon G effective, L effective upon G effective. तो इस केस में एल इफेक्टिव कितना हो जाएगा, इस हिंज पॉइंट से बॉडी के सेंटर ऑफ मास की distance L upon G effective. G effective क्या होता है, अगर यहाँ पे देखिए जब पेंडुलम अपनी मीन पोजीशन पे होगा, ये उसकी कौन सी पोजीशन थी, मीन पोजीशन, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगेगा उसको हम कहते हैं जी इफेक्टिव। जब ये एयर में था तो आप देख सकते हैं कि जी इफेक्टिव की जो वैल्यू होगी किसके इक्वल हो जाएगी, हमारा जी के इक्वल, क्योंकि जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में acceler-, effective acceleration due to gravity था वो किसके इक्वल हो जाएगा, जी के, क्योंकि यहाँ पे देख पा रहे कोई भी और फोर्स नहीं होगा तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, सिंपली जी के इक्वल, ठीक। तो यहाँ से देखेंगे इस जो बॉडी का वेट होगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा और उसका जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगा सिंपली जी के इक्वल हो जाएगा जब बॉडी एयर में होगी। तो टी इक्वल्स टू क्या होता है हमारे पास? Two pi under root L by G ये हमारा आ गया। लेकिन जैसे ही लिक्विड में ले जाओगे तो हमें पता है कि लिक्विड में ले जाने पे इफेक्टिव वेट हमारा चेंज हो जाता है, ठीक। जो बॉडी का एक्चुअल वेट होता है एयर में, जैसे ही लिक्विड में ले जाओगे तो उसका वेट थोड़ा कम हो जाता है। It means कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगी वो हमारी कम हो जाती है, ठीक। अगर यहाँ पे देखिए एक्चुअली क्या हुआ होगा, अगर कोई बॉडी अगर किसी लिक्विड में ले जाते हो तो उस पर एक अपथ्रस्ट फोर्स लगता है ऊपर की तरफ, तो यहाँ से देखेंगे इसके सेंटर ऑफ मास से एक अपथ्रस्ट फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा एफ अप, और उसकी वैल्यू कितनी होती है, weight of the liquid displace. अच्छा, जो इसका जो बॉडी का जो बॉब था उसका वेट नीचे की तरफ लगेगा, ठीक। लेट्स से इसका वेट कितना था डब्ल्यू, डब्ल्यू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा हमारे पास M into G, M into G, M क्या होगा इस बॉडी का मास। अच्छा, एफ एफ क्या होगा, जो एफ थ्रस्ट फोर्स होता है उसकी वैल्यू होती है वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस। तो यहाँ से अगर इसका वेट बनाओगे बाहर, अगर इसका एफ बनाओ तो इसका जो वेट होगा एम इंटू जी नीचे की तरफ लगेगा, ठीक। तो यहाँ से हम कह सकते हैं जो मास होगा, अगर इस बॉब की डेंसिटी पता है तो मास क्या होता है volume into density. Let's say इस बॉब का वॉल्यूम कितना था वी, इसकी बॉब की डेंसिटी कितनी है रो, तो ये आगे हमारे पास mass into acceleration due to gravity से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या मिल जाएगा वेट जो इस बॉब का डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा था। यहाँ पे एक ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा था एफ एफ, उसकी वैल्यू किसकी इक्वल होती है वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस। तो लिक्विड का जो वॉल्यूम होगा वो वॉल्यूम बॉडी के वॉल्यूम के इक्वल होता है, क्योंकि हमें पता है वॉल्यूम इक्वल रहता है। जो लिक्विड डिस्प्लेस होगा उसका जो वॉल्यूम होगा बॉडी के वॉल्यूम के इक्वल होगा। तो weight of the liquid displace निकालोगे तो वेट ऑफ द लिक्विड कैसे निकलेगा, उस लिक्विड का mass into acceleration due to gravity. तो लिक्विड का अगर मास निकालोगे तो वॉल्यूम we और लिक्विड की डेंसिटी कितनी है सिग्मा, ये आ गया मास इंटू जी से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ गया हमारे पास एफ अप, ठीक। अब यहाँ से आप देखोगे अगर आपने लिक्विड में ले गए थे तो ऊपर की तरफ एक हमारे पास बायंसी फोर्स लग गया था या अपथ्रस्ट फोर्स लग गया था। तो अगर इफेक्टिव वेट आप कैलकुलेट करो, ठीक, क्या इफेक्टिव वेट, वेट हमेशा किधर लगता है नीचे की तरफ, तो अगर इफेक्टिव वेट कैलकुलेट करोगे तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, अगर यहाँ पे देखोगे उसकी वैल्यू आ जाएगी V rho G minus V sigma G, ठीक। तो यहाँ से आप क्या देख पा रहे हो कि इफेक्टिव वेट हमारा कम हो गया। इट मीन्स कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में लेट से हमारे पास जो इफेक्टिव एक्सेलरेशन था जी इफेक्टिव, उसकी वैल्यू किसके इक्वल हो गई, सॉरी जी से कम हो गई होगी, ठीक। तभी तो यहाँ पे इफेक्टिव वेट हमारा कम हुआ होगा, क्योंकि जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी था, जब वो एयर में था तो जी था, जैसे ही लिक्विड में ले जाओगे तो लेट्स से जी इफेक्टिव था, उसकी वैल्यू एयर के एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से कम आएगी, क्योंकि यहाँ पे हम देख पा रहे हैं एक अब ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा होगा जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को कम कर रहा होगा, ठीक। तो इट मीन्स अगर कोई बॉडी लिक्विड में ले जाते हो तो उसका वेट क्या हो जाता है, कम हो जाता है, यहाँ से आप देख पा रहे होंगे, ठीक। क्यों? क्योंकि ये जो बायंसी फोर्स है ऊपर की तरफ लग रहा था उसकी वजह से उसका वेट कम हो जाएगा। अब इफेक्टिव वेट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा हमारे पास, मास इंटू जी इफेक्टिव।
Is equal to किसके इक्वल हो जाएगा? V rho g minus V sigma g. अच्छा ये मास किसका होगा? हमारे पास बॉब का। तो यहाँ से जी इफेक्टिव की वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हो। जी इफेक्टिव इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास वी कॉमन ले लो, वी और जी कॉमन ले लो तो यहाँ क्या बचेगा? रो माइनस सिग्मा, ठीक, डिवाइडेड बाई मास एम। तो मास अगर यहाँ पे देखोगे तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास? रो इंटू सिग्मा। किसका मास होगा हमारे पास? ये बॉब का मास। तो बॉब का मास कैसे होगा? वेलो सॉरी वॉल्यूम इंटू बॉब की डेंसिटी। तो बॉब की डेंसिटी कितनी थी? रो। तो यहाँ से हमारे पास ये आ गया। अब ये वी से वी तो कैंसिल हो गया, ठीक। अब यहाँ से अगर आप देखो जी इफेक्टिव की वैल्यू किसकी इक्वल हो जाएगी हमारे पास, इसको देख सकते हैं one minus sigma upon rho into g के। तो यहाँ से आप क्या देख पा रहे हो कि जी की वैल्यू हमारी रिड्यूस्ड हो गई। जब हम वाटर में ले गए थे तो जो जी इफेक्टिव न्यू आया वो हमारा क्या था? कम हो गया। जब एयर में था तो कितना था? जी था। बाद में कितना हो गया जब लिक्विड में ले गए? One minus rho upon sorry sigma upon rho into g. It means कि जी इफेक्टिव की वैल्यू हमारी क्या हो गई है? कम हो गई है। अब जो टाइम पीरियड होता है पेंडुलम का, time period is inversely proportional to root g, अगर लेंथ हमारा कांस्टेंट होगा, ठीक। तो यहाँ से आप देख पा रहे हो अगर जी की वैल्यू कम हो जाएगी तो टाइम पीरियड हमारा इंक्रीज हो जाएगा। तो अगर आप लिक्विड में ले जाते हो तो जी की वैल्यू क्या हो जाती है हमारी? कम हो जाती है। इस फार्मूले से आप देख सकते हो इट मीन्स कि टाइम पीरियड हमारा क्या होगा? इंक्रीज हो जाएगा, ठीक। अगर आपको उसकी एक्चुअल वैल्यू चाहिए तो जी की वैल्यू ले जाके टाइम पीरियड वाले फार्मूले में पुट कर देना। टाइम पीरियड क्या होता है? T equals to two pi, let से जब फ्लूइड में लेकर उसका टाइम पीरियड टी डैश हो गया था, two pi upon L upon G effective, G effective जगह पे क्या हो जाएगा? One minus sigma upon rho into g हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से हम कह पा रहे हैं कि टाइम पीरियड हमारा क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि जी की वैल्यू पहले जी थी, अब कितना हो गया? कम हो गई है। तो जो न्यू टाइम पीरियड आएगा उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? इंक्रीज हो जाएगी। यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से हमें बताना था टाइम पीरियड इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, तो टाइम पीरियड क्या हो जाएगा हमारे पास? इंक्रीज हो जाएगा। टाइम पीरियड क्यों इंक्रीज हुआ? क्योंकि हम देख पा रहे हैं जैसे ही बॉडी को आप लिक्विड में ले जाओगे तो उसका जो इफेक्टिव वेट होगा कम हो जाएगा। इफेक्टिव वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो कम होगा कम हो जाएगा। इट मीन्स कि जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो इफेक्टिव एक्सेलरेशन होगा वो हमारा जी से कम होगा। जी क्या था? जब एयर में था तो इफेक्टिव एक्सेलरेशन कितना था? जी, ठीक, और उसको कहते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। जैसे ही आप इसको फ्लूइड में ले जाओगे, चूंकि एक अपवर्ड फोर्स लगेगा जिसको हम कहते हैं बायंसी फोर्स, इस वजह से जो नेट डाउनवर्ड फोर्स होगा वो हमारा कम हो जाएगा, ठीक। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि जो जी इफेक्टिव की वैल्यू होगी वो जी से कम होगी। इट मीन्स कि जी की वैल्यू अगर कम हो गई तो टाइम पीरियड हमारा क्या होता है? बढ़ जाता है, और इस फॉर्मूले से हम देख भी सकते हैं। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।